दोस्तों, आज इस वीडियो में एक ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ, एक ऐसे फल के बारे में बता रही हूँ दोस्तों, जो कि फल भी फ़ायदेमंद है, उसके पत्ते भी फ़ायदेमंद है, उस फल के जो बीजे होते हैं, सीड्स होते हैं, वो भी हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। साथ ही साथ हमें कई बीमारियों से बचाते हैं ये बीज। आज मैं आपको पपीते के बारे में एक ऐसी अद्भुत जानकारी दे रही हूँ दोस्तों। इसके बीजों का कैसे इस्तेमाल करना है, इसकी पत्तियों का किस बीमारी में कैसे इस्तेमाल करना है, सारी चीज़ें वीडियो में शेयर करूँगी। वीडियो जरा भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें दोस्तों कि इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। तो यहाँ पर मैंने पपाया लिया है। वैसे जब भी आप पपीता खाएं, पका हुआ पपीता खाएं, कच्चा पपीता ना खाएं। यदि पपीता कच्चा होता है तो हमें पेट में दर्द होता है। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं पपीते की पत्तियां। जी हाँ दोस्तों, मैंने तो अपने घर पर ही ये छोटा सा पेड़ लगाया है, आप देख सकते हैं। किसी भी गमले में आसानी से आप पपीते का पौधा लगा सकते हैं, ये देखें, और ये बड़ा भी हो जाएगा, फ्रूटिंग भी कर देगा यदि आप लोग बड़े गमले में इसे लगाएंगे। जब भी पपीता खाते हैं ना दोस्तों, उसके जो बीज निकलते हैं उन बीजों को आप मिट्टी में डाल दें। हमें पपीते की पत्तियों के इतने सारे आज बेनिफिट समझ में आने वाले हैं दोस्तों, इसलिए घर पर पत्तियों के लिए भी इस पौधे को जरूर लगाएं। डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया जैसी खतरनाक बीमारी से बचाता हमें पपीते की पत्तियों का रस, ताज़ी ताज़ी पत्तियों का रस। घर पर पौधा लगा रहेगा तो आप तुरंत ही पत्तियों को तोड़ सकते हैं। और साथ ही साथ ब्यूटी में भी इसकी पत्तियों का इस्तेमाल किया जाता है। बाल यदि बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बाल उम्र से पहले सफ़ेद हो गए हो रहे हैं, इसकी पत्तियों को ग्राइंड करके, पीस कर, कुचल कर इसका रस नारियल तेल के साथ बालों पर लगाएंगे, आपके बालों की जड़ें मजबूत होंगी, आपका हेयर फॉल रुकेगा। तो आप देख सकते हैं, मैंने पपीते को आज काटा तो केवल एक बीज निकला है। आजकल हाइब्रिड पपीते आते हैं दोस्तों, तो इनमें सीड्स बहुत कम निकलते हैं। जब भी बीजे निकले आप तुरंत ही मिट्टी में डाल दें। 10-15 दिन में इसका छोटा सा पौधा उगने लगेगा। तो पत्तियों के इतने उपयोग हैं, इसके बीजों के इतने उपयोग हैं, और फल तो आपको सबको पता है, एक जादुई फल है पपीते का। नारंगी रंग का दिखने वाला ये जो फल होता है ना दोस्तों, आप कई बीमारियों से आपको बचाएगा। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं, पपीते का सेवन जरूर करें। कभी भी खाएं, खाना खाने के बाद, सुबह नहीं खाना चाहिए, खाली पेट नहीं खाना चाहिए। जब भी आप लोग लंच कर लें दोपहर के समय इस फल को जरूर खाएं। स्वाद में भी मीठा होता है और पोषक तत्वों का भंडार है, और वज़न कम करने में तो पपीता बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। इससे भरपूर मात्रा में फाइबर होता है, इसे खाने से हमारा पेट भर जाता है, लंबे समय तक हमें भूख नहीं लगती है। साथ ही साथ हमारे हाजमे को दुरुस्त करता है, कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से भी हमें बचाता है पपीते का सेवन और पपीते के पत्तियों का रस। तो आज मैं आपको कई तरीके बताऊंगी, आप चाहें तो इस तरह से इसे बारीक बारीक काट कर भी खा सकते हैं आप, परंतु बहुत ज़्यादा पपीता ना खाएं। 4-5 दिन आपने खाया, 2-3 दिन का बीच में आप लोग गैप ज़रूर कर लें।
तो यहाँ पर मैंने पपीते को काट लिया है, ऊपर का छिलका अलग कर लेते हैं और नीचे से भी इसके छिलकों को हम अलग कर देते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से पपीता खाना, एक कटोरी पपीता ज़रूर खाएं। तो जब भी तब काटें आप लोग, जब भी आप लोग सब लोग बैठे हैं, फ्री हैं, तब काटें, क्योंकि एक एक पपीता एक व्यक्ति ना खाए, नहीं तो पेट दुखता है। तो मैं हमेशा जब मेरे बच्चे हम लोग सब साथ में रहते हैं, जब टाइम मिलता है हमें जिस बीच, उस टाइम पर मैं इसे काटती हूँ चार पाँच बजे, जब सभी घर पर रहते हैं, ताकि हमारा कटा हुआ फ्रूट ख़राब होने ना पाए और हम अकेले इसे ना खाएं। बहुत हैवी होता है, एक कटोरी पपीता आपको खाना है। तो पपीता जो होता है दोस्तों, हार्ट अटैक की संभावना को भी कम करता है। ये इतना फ़ायदा हमारे कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रखता है और किसी ना किसी रूप में पपीते का सेवन जरूर करें। बहुत से लोग पपैया का शेक बनाकर खाते हैं, नहीं टाइम है तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। और पोषक तत्वों की बात करें दोस्तों तो इसमें इतने सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। यहाँ पर मैंने पपीते की जो पत्तियाँ ली हैं दोस्तों, अगर एक छोटी सी पत्ती को का सेवन करते हैं, आप देख सकते हैं मैंने कुछ बड़े साइज़ की पत्तियां ली हैं, कुछ छोटी पत्तियां भी ली हैं। तो बड़ी पत्ती को यदि आप चबाएंगे ना दोस्तों तो वो आपको स्वाद में कड़वी लगेगी। तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसकी कोमल कोमल पत्ती को आप ऐसे ही चबाकर खा सकते हैं। यदि आपके पास इसे काट कर, पीस कर, छान कर रस बनाने का समय नहीं है तो जो तरीका आपको ज़्यादा अच्छा लगे उस तरीके से आप इसकी पत्तियों का रस ले सकते हैं। ये इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों। एक चम्मच केवल रस लेना है यदि डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया की परेशानी है तो। खून की कमी में भी इसकी पत्तियों का रस आप ले सकते हैं। आप चाहें तो पत्तियों को पानी में उबाल कर छान कर उसका रस लें, या मेरे जैसे ताज़ी पत्ती को तोड़ कर लाएं, किसी भी भारी चीज़ से मामदस्ते से कुचलने छान कर इसका एक चम्मच रस ले लें। बड़ा चम्मच है, वन टेबल स्पून आपको रस लेना है। इसके बाद आप पानी पी सकते हैं। रस का सेवन आप कभी भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप खाली पेट करें। दोस्तों ये डेंगू की रामबाण दवा है, डेंगू से लड़ने में मदद करता है। डेंगू के समय जो हमारे शरीर में इन्फेक्शन हो जाता है उस इन्फेक्शन को दूर करता है Papaya Leaf का ये जूस। इतना फ़ायदेमंद है दोस्तों इसका रस। साथ ही साथ दोस्तों मलेरिया, चिकनगुनिया इतनी खतरनाक बीमारी है, इस समय हमारे शरीर में जो प्लेटलेट्स होती हैं उनकी संख्या बहुत तेज़ी से कम होने लगती है। तो प्लेटलेट्स की संख्या को बढ़ाता है, हमारे खून को गाढ़ा नहीं होने देता है, क्योंकि इस समय खून गाढ़ा होने लग जाता है तो खून को गाढ़ा नहीं होने देता है। ब्लड सर्कुलेशन में बहुत ही मदद होती है इसका रस पीने से। ताज़ा पिएं, फ्रीज में ना रखें, जब भी पत्ती को तोड़ कर लाएँ, बनाएँ और पी लें। आप चाहें तो ऐसे ही चम्मच से पी लें या फिर पानी में मिक्स करके भी आप इसे ले सकते हैं। हमारे लीवर को डैमेज होने नहीं देता पपीते की पत्तियों का रस। जिनके पास टाइम नहीं है वे इसकी एक कोमल पत्ती को चबा चबा कर खा लें, रस आपके मुंह में चला जाए और पानी पी लें, कोई नुकसान नहीं दोस्तों। ये पूरा औषधि से भरा हुआ पौधा है दोस्तों। फल, फूल, बीज, सारी चीज़ें, पत्तियां, सारी चीज़ें बहुत ही फ़ायदेमंद है। ब्लड सेल और प्लेटलेट्स की जो संख्या है वह तेज़ी से बढ़ेगी और इसके अलावा दोस्तों पिंपल्स की परेशानी से भी राहत मिलेगी। आपने देखा होगा बहुत से ब्यूटी प्रोडक्ट में किया जाता है। अगली चीज़ जो कि मैं अब आपको फ़ायदा बताऊंगी दोस्तों, पपीते के बीजों के बारे में फ़ायदा। पपीते के जो बीज होते हैं ना दोस्तों, आप कह सकते हैं सोने से कीमती है। हमारे लीवर की परेशानी को दूर करता है। जिन्हें स्टोन की प्रॉब्लम है दोस्तों, वे भी इसके बीजों को सुखाकर रखें। मैं हमेशा जब भी पपीते के बीज, कभी-कभी तो किसी पपीते में ढेर सारे सीड्स निकलते हैं, उन बीजों को सुखा लेती हूँ और सुखाने के बाद ऐसे ही मैं स्टोर करके रखती हूँ। और आप चाहें तो इन बीजों को कुचल कर इनका पाउडर बना लें, आधा चम्मच पाउडर पानी के साथ ले सकते हैं। पथरी की समस्या दूर होती है, हमारे लीवर के इन्फेक्शन को दूर करता है पपीते के बीजों का पाउडर या सेवन। नहीं टाइम है पीसने का दोस्तों, तो आप ऐसे ही जैसे आप लोग गोली खाते हैं ना, गोली के जैसे ही इसकी बीजों को खा सकते हैं और या निगल सकते हैं दोस्तों। इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बहुत ज़्यादा पेट दर्द होता है तब बहुत फ़ायदेमंद है। बच्चों के पेट में यदि कीड़ा हो गया है तब भी इसके बीजों का सेवन बहुत फ़ायदेमंद है। फोड़े फुंसी का उगना बंद होगा, परंतु जो प्रेग्नेंट लेडी हैं दोस्तों या बहुत छोटे बच्चे हैं उन्हें पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए। तो इस तरह से इसकी पत्ती, फल, बीज सभी फायदेमंद है। जिन्हें बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन रहता है दोस्तों, वे भी पपीते के बीजों को, चार पांच बीजों को ज़रूर चबा के खाएं, पाउडर बनाएं, जो तरीका अच्छा लगे। पानी में उबालकर उस पानी को पी सकते हैं। इसी तरह से पत्तियों को भी पानी में उबालकर छानकर आप ले सकते हैं। पत्तियों का रस तो डेंगू, मलेरिया बता दिया है मैंने आपको कितना फ़ायदेमंद है। कॉन्स्टिपेशन की समस्या दूर होगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा औषधि गुणों का भंडार है दोस्तों। इसका इस्तेमाल आप लोग जरूर करें। वीडियो अच्छा लग रहा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। साथ ही साथ Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस तरह भी रस बना।